एक दिन मोली दूध की नौकरानी ने दूध से अपनी पतीली भर ली थी। उसका काम दूध बेचने के लिए लाना था। मोली को यह सोचना अच्छा लगता था कि उसके पैसों पर क्या खर्च होगा। जब उसने दूध से पतीले भरी और बाजार गई तो उसने एक बार फिर उन सारी चीज़ों के बारे में सोचा जो वो ख़रीदना चाहती है। जब वो सड़क के साथ चल रही थी तो उसने एक केक और ताज़ा स्ट्रॉबेरी से भरी टोकरी खरीदने का सोचा। थोड़ी आगे सड़क पर उसने एक मुर्गी को देखा। उसने सोचा, आज के पैसे से मैं खुद अपना एक मुर्गी खरीदूंगी। वो मुर्गी अंडे देगी, तब मैं दूध और अंडे फरोख्त करूंगी और ज़्यादा रकम हासिल ज़्यादा रकम से मैं एक अच्छा लिबास खरीदूंगी और दूसरे दूधदारों को हसद में मुब्तला करूंगी।
उसने मज़ीद कहा, करूँगी।
जोश व खरोश से मोली ने मौजूद दूध को भूलते हुए उछलना शुरू किया। जल्द ही दूध ने मोली को ढांपते हुए किनारों पर छलकना शुरू कर दिया। भीगते हुए मोली ने अपने आप से कहा, खरीदने के लिए इतने पैसे कभी नहीं होंगे।
अब मेरे पास चिकन अरे नहीं।
वो अपनी खाली पतीली के साथ घर चली गई। ओ मेरी नेकी, तुम्हें क्या हुआ? मोली की वालिदा ने पूछा। उसने जवाब दिया, मैं इन तमाम चीज़ों के बारे में ख्वाब देखने में मसना चाहती थी जिसे मैंने पतीली के बारे में भुला दिया।
जिनको मैं खरीदना चाहती थी।